पिछले लेक्चर में हमने चर्चा की थी programmed input output mode of transfer की, जो कि बहुत ही इनएफिशिएंट मोड ऑफ ट्रांसफर है और यह मोड पर्टिकुलरली उस सिचुएशन में बहुत यूजफुल है जहाँ पे बहुत स्लो स्पीड कंप्यूटर की आवश्यकता हो या फिर वो सिस्टम किसी डिवाइस को कंटिन्यूअसली मॉनिटर करने के लिए यूज किया गया हो। चूँकि हम जानते हैं कि सीपीयू की प्रोसेसिंग स्पीड और जो पेरिफेरल डिवाइसेस की प्रोसेसिंग स्पीड है, इसमें बहुत ज़्यादा मिसमैच है। सीपीयू बहुत फास्ट प्रोसेसिंग करता है, जबकि पेरिफेरल डिवाइसेस या इनपुट आउटपुट डिवाइसेस बहुत स्लो प्रोसेसिंग करते हैं। इसलिए programmed input output mode of transfer बहुत ही इनएफिशिएंट है। आइए एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं कि ये मेथड क्यों इनएफिशिएंट है। मान लीजिए कि एक कंप्यूटर को दो इंस्ट्रक्शंस जो कि किसी भी इंटरफेस का स्टेटस रजिस्टर को पढ़ता है और फ्लैग की स्टेटस को जान पाता है, ये दो इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने में एक माइक्रोसेकंड लगता है। और ये मानते मानते हैं, एज्यूम करते हैं कि एक input data device, data input device data को 100 बाइट्स पर सेकंड के एवरेज रेट से ट्रांसफर करता है, जो कि एक बाइट पर 10,000 माइक्रोसेकंड के इक्विवेलेंट हुआ। इसका मतलब हर ट्रांसफर के बीच में सीपीयू 10,000 बार फ्लैग के रजिस्टर को पढ़ सकता है। एक तरह से देखा जाए तो ये सीपीयू अपना टाइम वेस्ट कर रहा है और इस समय को वो कोई यूजफुल प्रोग्रामिंग टास्क को प्रोसेस करने के लिए लगा सकता था। ये जो यूजफुल सीपीयू साइकिल्स थे, इसको सेव करने के लिए या और यूजफुल प्रोग्रामिंग टास्क में यूटिलाइज करने के लिए एक अल्टरनेटिव मेथड है, जिसे हम interrupt initiated input output mode of transfer कहते हैं। इस मेथड में सीपीयू लगातार स्टेटस रजिस्टर को मॉनिटर नहीं करता, और बल्कि जो इनपुट आउटपुट डिवाइस का इंटरफेस है, जब भी डेटा रजिस्टर में डेटा रेडी होता है ट्रांसफ़र करने के लिए, इंटरफेस एक इंटरप्ट के माध्यम से सीपीयू को यह संदेश देता है कि डेटा रजिस्टर में अब डेटा वैलिड डेटा है, अब आप इसे सीपीयू रजिस्टर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इस मेथड में सीपीयू फ्लैग के स्टेटस को चेक नहीं करता, बल्कि जब डेटा रजिस्टर में डेटा वैलिड डेटा होता है, इंटरफेस इंटरप्ट सिग्नल के माध्यम से सीपीयू को इन्फॉर्म करता है। सीपीयू जब भी फ्लैग सेट हो जाता है तो जिसको भी, जिस भी टास्क को वो इस वक्त एग्जीक्यूट कर रहा था उसको मोमेंटरीली इंटरप्ट करता है और इस इनपुट आउटपुट जो भी उसे टास्क परफॉर्म करना होता है, चाहे वो सीपीयू रजिस्टर से इंटरफेस के डेटा रजिस्टर में डेटा लिखना हो या फिर इंटरफेस रजिस्टर के डेटा, इंटरफेस के डेटा रजिस्टर से डेटा को रीड करके सीपीयू रजिस्टर में डालना हो, वो काम परफॉर्म करता है और दोबारा जिस काम को उसने इंटरप्ट किया था वापस उस काम को करने में दोबारा लग जाता है। अब क्योंकि जब सीपीयू को इंटरप्ट प्राप्त होता है, वो अपने जो टास्क को ऑलरेडी एग्जीक्यूट कर रहा होता है उसे टेम्परेरीली स्टॉप करता है, होल्ड करता है और डेटा ट्रांसफ़र को अंजाम देता है। अब चूँकि डेटा ट्रांसफ़र को कंप्लीट करने के बाद उसे वापस उसी प्रोग्राम को दोबारा एग्जीक्यूट करना है, तो यानी कि उसको रिटर्न एड्रेस सेव करना होगा। तो रिटर्न एड्रेस जो कि प्रोग्राम काउंटर के कंटेंट है उसे मेमोरी की स्टैक में वो स्टोर करता है और फिर कंट्रोल को ब्रांच करता है उस लोकेशन पे जहाँ पे सर्विस रूटीन स्टोर्ड है, जो कि इस इनपुट आउटपुट ट्रांसफ़र को अंजाम देगा। अलग-अलग यूनिट में अलग-अलग तरीके से जो प्रोसेसर है वो सर्विस रूटीन के एड्रेस को अलग-अलग तरीके से ब्रांच करता है। मुख्यतः दो तरीके हैं, एक है वेक्टर्ड इंटरप्ट और दूसरा है non vectored interrupt. Non vectored interrupt में जो सर्विस रूटीन का एड्रेस है वो मेमोरी की एक फिक्स लोकेशन को असाइन होता है।
वेक्टर्ड इंटरप्ट में जो सोर्स इंटरप्ट करता है सीपीयू को, वो ही सर्विस रूटीन का एड्रेस भी सप्लाई करता है और उस एड्रेस को हम इंटरप्ट वेक्टर कहते हैं। हार्डवेयर के अलावा कंप्यूटर को कुछ सर्विस रूटीन की भी आवश्यकता होती है, जिनकी मदद से वो पेरिफेरल्स को कंट्रोल करता है और डेटा को पेरिफेरल और प्रोसेसर के बीच में ट्रांसफ़र करता है। हमें कुछ इनपुट आउटपुट रूटीन की ज़रूरत होती है किसी भी पेरिफेरल डिवाइस को कंट्रोल कमांड इशू करने के और उसके स्टेटस को चेक करने के लिए कि क्या वो डिवाइस डेटा ट्रांसफ़र के लिए रेडी है। जब वो डिवाइस डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए रेडी हो जाता है तो आइटम बाय आइटम सारा डेटा ट्रांसफ़र किया जाता है। कुछ रूटीन्स की हमें इसलिए भी ज़रूरत होती है कि डेटा ट्रांसफ़र के बीच में कोई एरर तो नहीं जनरेट हुआ है तो उसको स्टेटस बार बार चेक करने की ज़रूरत होती है एरर चेकिंग के लिए। इंटरप्ट कंट्रोल ट्रांसफ़र में input output software peripheral devices को कमांड इशू करता है इंटरप्ट करने के लिए जब वो रेडी हो, और इंटरप्ट को सर्विस करने के लिए जब भी इंटरप्ट ऑकर करता है। इसी कारण से जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, वो स्टैंडर्ड पेरिफेरल डिवाइसेस जो होते हैं, उनके इनपुट आउटपुट रूटीन को खुद ही प्रोवाइड कराते हैं कंप्यूटर सिस्टम के पार्ट की तरह, जिन्हें कि हम ड्राइवर कहते हैं। अगर आपको याद हो तो हम जब भी कोई नया डिवाइस इंस्टॉल करते हैं, चाहे वो प्रिंटर हो, चाहे वो बारकोड रीडर हो, तो आप उसके ड्राइवर भी इंस्टॉल करते हैं। जनरली अब वो ऑपरेटिंग सिस्टम का ही पार्ट होते हैं, या कहें कि इनपुट आउटपुट रूटीन जो है अब ज़्यादातर ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रोसीजर की तरह ही अवेलेबल होते हैं। सीपीयू और इनपुट आउटपुट डिवाइस के बीच में जो डेटा ट्रांसफ़र होता है उसे सीपीयू ही सीपीयू ही इनिशिएट करता है। हालाँकि सीपीयू तब तक इस डेटा ट्रांसफ़र को स्टार्ट नहीं कर सकता जब तक जो डिवाइस है वो रेडी हो सीपीयू के साथ कम्युनिकेट करने के लिए।
और सीपीयू को कि ये कैसे पता लगता है कि वो डिवाइस रेडी है कि नहीं है? ये इंटरप्ट सिग्नल के माध्यम से पता चलता है। जैसे ही सीपीयू को इंटरफेस यूनिट से इंटरप्ट प्राप्त होता है, वो रिटर्न एड्रेस जो कि पीसी पीसी यानी कि प्रोग्राम काउंटर में स्टोर्ड है, उसे मेमोरी स्टैक में स्टोर करता है और प्रोग्राम को ब्रांच कर देता है सर्विस रूटीन जो कि उस ट्रांसफ़र को फैसिलिटेट करेगा। अगर हम जनरल कंप्यूटर सिस्टम की बात करें तो एक सिस्टम में, एक कंप्यूटर सिस्टम में एक से ज़्यादा इनपुट आउटपुट डिवाइसेस या पेरिफेरल डिवाइसेस अटैच्ड होते हैं और हर डिवाइस सीपीयू को इंटरप्ट कर सकता है। तो इंटरप्ट सिस्टम का सबसे पहला काम है ये पता लगाना कि ये डिवाइस, ये सॉरी, ये इंटरप्ट किस डिवाइस से इनिशिएट हुआ है, यानी कि इस इंटरप्ट का सोर्स कौन सा डिवाइस है। ऐसा भी पॉसिबल है कि एक ही समय में एक से ज़्यादा डिवाइस इंटरप्ट सिग्नल इशू करें। ऐसी दशा में सिस्टम को यह भी रिजॉल्व करना है कि किस डिवाइस की सर्विस को रिक्वेस्ट करें। तो प्रायोरिटी इंटरप्ट एक ऐसा सिस्टम है जो कि ये डिसाइड करता है कि अगर एक ही समय में दो डिवाइस या दो से ज़्यादा डिवाइस जो कि कंप्यूटर से अटैच्ड हैं, एक ही समय में इंटरप्ट अगर जनरेट करते हैं तो किस डिवाइस को पहली प्रायोरिटी दें डेटा ट्रांसफ़र के लिए, यानी कि किस डिवाइस की रिक्वेस्ट को सबसे पहले सर्विस किया जाएगा। ये सिस्टम इस चीज़ का भी ख्याल रखता है कि अगर वो किसी इंटरप्ट को इस वक्त सर्विस कर रहा है तो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जो कि अगर कोई इंटरप्ट इस वक्त सर्विस हो रहा है तो उसको भी बीच में रोका जा सके या इंटरप्ट किया जा सके। तो ये सब काम है प्रायोरिटी इंटरप्ट सिस्टम का। तो सबसे पहले सिस्टम में ऐसी सारी कंडीशंस जिनको अगर डिले किया जाए या फिर बीच में इंटरप्ट किया जाए, रोका जाए, तो सीरियस कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं उसके। उन टास्क को आइडेंटिफाई करके उनको हाई प्रायोरिटी पर रख दिया जाता है, उनको हाई प्रायोरिटी नंबर असाइन कर दिया जाता है। ज़्यादातर जो डिवाइस हाई रेट में बहुत हाई रेट से, हाई स्पीड से डेटा ट्रांसफ़र करते हैं, जनरली उन्हें हायर प्रायोरिटी पर रखा जाता है, हायर प्रायोरिटी नंबर पर रखा जाता है, और जो स्लो डेटा ट्रांसफ़र करते हैं उनकी प्रायोरिटी नीचे रखी जाती है। जैसे कि अगर मैग्नेट मैग्नेटिक डिस्क और कीबोर्ड की बात करें तो मैग्नेटिक डिस्क ज़्यादा स्पीड से ट्रांसफ़र करता है डेटा ट्रांसफ़र, तो उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी, कीबोर्ड की कम होगी।
तो एक ही समय में अगर दो डिवाइस सीपीयू को इंटरप्ट करते हैं तो सीपीयू जिस डिवाइस की प्रायोरिटी ज़्यादा होती है, पहले उसे सर्विस करता है। सिस्टम की प्रायोरिटी को रिजॉल्व करने के लिए आप हार्डवेयर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और आप सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जब आप सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रहे हो तो पोलिंग की मदद से आप प्रायोरिटी को रिजॉल्व कर सकते हैं। इस मेथड में सारे इंटरप्ट का एक ही कॉमन ब्रांच एड्रेस होता है। जैसे ही डिवाइस इंटरप्ट जनरेट करता है, सीपीयू ब्रांच करता है और सारे डिवाइसेस को सीक्वेंस में पोल करना शुरू कर देता है। जैसा कि मैंने पहले ज़िक्र किया था कि स्पीड के हिसाब से या डिवाइस की प्रायोरिटी के हिसाब से एक नंबर प्रायोरिटी नंबर दे दिया जाता है। तो जिस डिवाइस की सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी होगी, सबसे पहले उस डिवाइस से पूलिंग होगी, पूल करेगा डेटा। अगर जिस डिवाइस की प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है, अगर उसने इंटरप्ट सिग्नल जनरेट किया है तो कंट्रोल उस डिवाइस के सर्विस रूटीन को ब्रांच कर जाता है कंट्रोल को। तो कंट्रोल उस डिवाइस के सर्विस रूटीन को ब्रांच कर देता है। नहीं तो उस डिवाइस से जो नीचे प्रायोरिटी में डिवाइस है, उसको पोल करता है और टेस्ट करता है कि क्या इस डिवाइस ने इंटरप्ट जनरेट किया था। अगर उस डिवाइस ने इंटरप्ट जनरेट किया था तो उसका सर्विस रूटीन एग्जीक्यूट होता है, नहीं तो फिर उससे अगली प्रायोरिटी को प्रायोरिटी वाले डिवाइस से वो पोल करता है और टेस्ट करता है। ऐसा तब तक करता रहता है जब तक सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी के डिवाइस से सबसे लोएस्ट प्रायोरिटी के डिवाइस तक वो सबको पोल करना ले, यानी एक तरह से टेस्ट करना ले। पोलिंग से वो क्या कर रहा है, सीक्वेंस बाय सीक्वेंस प्रायोरिटी के हिसाब से टेस्ट कर रहा है कि किस डिवाइस ने इंटरप्ट जनरेट किया था। तो इस तरह से पोलिंग मेथड से भी हम प्रायोरिटी को रिजॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा सिस्टम हो, सीपीयू हो, जिसमें बहुत सारे पेरिफेरल डिवाइसेस अटैच्ड हों, तो ये पोलिंग जो प्रोसेस है ये बहुत इनएफिशिएंट होता है। क्यों? अगर एक समय में बहुत सारे डिवाइसेस जो कि सिस्टम से अटैच्ड हैं, उन्होंने एक समय में इंटरप्ट जनरेट किया, तो जो पोलिंग का टाइम है वो डेटा ट्रांसफ़र के टाइम या उस रिक्वेस्ट को प्रोसेस करने के टाइम से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ज़्यादातर टाइम वो पोलिंग में ही लगाता है और जबकि उस रिक्वेस्ट को सर्विस करने में कम टाइम लगता। इस प्रायोरिटी इंटरप्ट को हार्डवेयर के माध्यम से भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है। हार्डवेयर प्रायोरिटी इंटरप्ट बहुत सारे इनपुट आउटपुट या पेरिफेरल डिवाइसेस से इंटरप्ट रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है और ये डिटरमाइन करता है कि किस सोर्स से ये इंटरप्ट आया था और जिनसे आया था उनमें से किस डिवाइस की प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है और उसकी प्रायोरिटी के हिसाब से उस रिक्वेस्ट को सर्विस करता है। प्रोसेसिंग की स्पीड को बढ़ाने के लिए हर इंटरप्ट सोर्स अपना इंटरप्ट वेक्टर यानी कि अपने सर्विस रूटीन का एड्रेस भी प्रोवाइड करता है, इसलिए इसमें पोलिंग की जरूरत नहीं पड़ती। हार्डवेयर प्रायोरिटी इंटरप्ट को सीरियली और पैरेलली दोनों तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। अगर हार्डवेयर की मदद से प्रायोरिटी इंटरप्ट को सीरियली इंप्लीमेंट किया जाए तो उसे डेजी चेनिंग कहते हैं और अगर पैरेलली इंप्लीमेंट किया जाए तो उसे पैरेलल प्रायोरिटी कहते हैं। तो इस लेक्चर में हमने जाना कि programmed input output mode of transfer के लिमिटेशंस क्या हैं, interrupt initiated input output mode of transfer क्या है और उसे हम सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की मदद से किस तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो सॉफ्टवेयर की मदद से हमने पोलिंग की बात इस लेक्चर में की। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे हार्डवेयर की मदद से सीरियल फैशन में हम सीरियल फैशन में और पैरेलल फैशन में हम किस तरह से प्रायोरिटी इंटरप्ट को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो अगले लेक्चर में हम बात करेंगे डेजी चेनिंग की और पैरेलल प्रायोरिटी की। धन्यवाद।